चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं, चाह नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं, चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं और भाग्य पर इठलाऊं। मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पर जावें वीर अनेक, जिस पर जावें वीर अनेक। मेरा नाम है ऋषि सुधांशु पांडे और आज मैं इसी तरीके की जो वीरता की एक छोटी सी गाथा लेकर आपके सामने आया हूं। रैंक 20 आर एस 2018 और बाकी सब सूचनाएं व्यर्थ हैं क्योंकि मैं हूं एक प्राउड इंडियन। चर्चा करूंगा kargil युद्ध की और उस समय रहे VP Malik साहब जो हमारे जनरल थे, आर्मी के चीफ थे, उनके हाल ही के एक इंटरव्यू की, उन्होंने उस इंटरव्यू में क्या कहा है। चलिए पहले देख लेते हैं न्यूज। टाइम्स ऑफ इंडिया की न्यूज है कि we should have been allowed to capture Pakistan territory. General VP Malik ने स्पष्ट रूप से कहा है कि उस समय हमें ये अप्रूवल या ये ताकत दे देनी चाहिए थी कि हम pakistan की जो टेरिटरी, और एक्चुअली pakistan की टेरिटरी नहीं, वो हमारी ही टेरिटरी है जिसे pakistan ने कब्जा कर रखा है। जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसके उधर उस साइड की टेरिटरी को हमें कब्जा लेना चाहिए था। एक इंटरव्यू जो कि उन्होंने टाइम्स ऑफ इंडिया को दिया, किस दिन पे दिया? kargil दिवस से एक दिन पहले, 26 तारीख, 26 जो जुलाई है उसे kargil दिवस के नाम से जाना जाता है। यह एफ आर ट्वेंटी फोर न्यूज की भी न्यूज है जिन्होंने इसी इंटरव्यू से संबंधित चीज को छापा है। ये पहल जो न्यूज है उसने भी छापा है। द ग्रेटर इंडिया ने भी इस न्यूज को छापा है कि we ought to have been allowed to seize Pakistani territory, general VP Malik, India news. अब चलते हैं स्टेटमेंट पे। मैंने पहले भी आपको बता दिया कि General VP Malik साहब जो थे उस समय इंडियन आर्मी के चीफ थे, जब kargil में 1999 में पाकिस्तानी इंट्रूडर्स ने भारतीय सरजमी पे, भारतीय भूमि पे कब्जा करने की कोशिश की। सबसे पहला आपको मैं बता दूं कि ऑपरेशन विजय नाम दिया गया था उसे, और उन्होंने कहा कि it was a mixture of determined political, military and diplomatic action, जिसके कारण की हमारी वो विजय हुई थी, क्योंकि उस kargil war में बहुत सारे एलिमेंट ऐसे थे जो इंडिया के कंट्रोल में नहीं थे। मैं उनकी चर्चा करूंगा आपको। उसके साथ साथ पहले मैं एक चीज और बता दूं कि Pakistan has failed in its objective with considerable political and military cost, कि pakistan की जग पूरी दुनिया में थू-थू भी हुई थी पॉलिटिकल लेवल पे, उसको लोगों ने समझा भी था। साथ ही साथ मिलिट्री कॉस्ट उसे बहुत भारी उठानी पड़ी थी, जिसका खामियाजा वो आज भी उठा रहा है और वैश्विक स्तर पर उसे ये पहचान आज भी मिल रही है। यद्यपि भारतीय आर्मी में इंटेलिजेंस और उस समय इनएडिक्वेट सर्वेलेंस की कमी रही, फिर भी धीरे करके हमने कुछ समय में सारे ही जो हमारे बंकर थे या जो सारी हमारी पोस्ट थी उनको वापस कब्जा लिया था।
ये मिलिट्री की सक्सेस तो थी थी बैटलफील्ड पे, इसके साथ साथ पॉलिटिकल और जो डिप्लोमेटिक सक्सेस स्ट्रेटेजी थी उसकी भी सक्सेस थी, क्योंकि हम अपना पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव जो था उसे पाने में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी इमेज को महत्वपूर्ण और जिम्मेदार बनाने में सफल हुए थे। अब मैं आपको एक चीज बता दूं कि एक लेसन जो उस समय मिला था वो ये था कि इर्रेगुलर या प्रॉक्सी वॉर जो है वो इस तरीके की लिमिटेड कन्वेंशनल वॉर में कन्वर्ट हो कन्वर्ट हो सकती है। ये एक बहुत बड़ा लेसन था, क्योंकि उस समय तक इस तरीके की हमारी पहचान नहीं थी, हम इस तरीके की इंटेलिजेंस नहीं रखते थे। और जो छोटी छोटी, आप ये देखिए आज भी ऐसा होता है कि लाइन ऑफ कंट्रोल या फिर जो हमारे बॉर्डर है उससे सीमा पार आतंकवादियों को भेजने के लिए गोला बारूदी करती रहा जा, की जाती है। तो ऐसी ये जो प्रॉक्सी वॉर है, इरेगुलर वॉर है, इससे कन्वेंशनल वॉर में उस समय कन्वर्ट कर लिया था, जो हम लोगों ने सोचा भी नहीं था। यद्यपि VP Malik साहब का कहना है कि दोनों ही कंट्री न्यूक्लियर वेपन से लेस हैं, फुलफिल्ड हैं, तो इस कारण इस तरह की ऑल आउट वॉर जो है सब कॉन्टिनेंट में काफी कम है। जब तक कि बॉर्डर और टेरिटोरियल डिस्प्यूट है तब तक ये kargil टाइप जो सिचुएशन है, मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट है, उसको रूल आउट भी नहीं किया जा सकता है। अगला जो उनसे सवाल पूछा था उसमें यह था कि how did Kargil change India's outlook on Pakistan. देखिए, जब 1999 का pakistan के साथ ये kargil war हुआ हमारा, उस समय प्रधानमंत्री जो वाजपेयी थे उनका बहुत विश्वास बहाली और उनका तो मैं दंडवत या मैं क्या अर्पण कर सकता हूं कि उनके जैसा राजनेता तो आज तक प्रधानमंत्री बना नहीं, स्टेट्समैन ही he was the best statesman जिसे कि इंडिया ने एक प्रधानमंत्री बनाया। उस समय उन्होंने जमहूरियत, कश्मीरियत और इंसानियत के आधार पर pakistan के साथ संबंध सुधारने और कश्मीर का मसला हल करने की बात की। लेकिन उस जैसे व्यक्तित्व को जो कि इतना सोच समझ के बाद बोलने वाला था, उसे कहना पड़ा नवाज शरीफ को कि आपने तो पीठ में छुरा घोंप दिया है, you stabbed me in the back. तो आप समझ सकते हैं कि उस समय जो हमारी लीडरशिप थी, पॉलिटिकल जो विश्वास था, उसको कितना धोखा हुआ। लेकिन हमने वो युद्ध हारा नहीं। धोखा हमें पहले भी एक बार हुआ था, 1962 का जो चाइनीज वॉर था वो भी इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा धोखा था, क्योंकि हम विश्वास करते थे कि इस तरीके की गतिविधि नहीं होगी और चाइना ने हमको एक तरह से ओवर पावर कर लिया और अपनी इच्छा से उसने रिट्रीट किया। तो कुछ चुनौतियां रहीं, लेकिन kargil में हमने उन चुनौतियों को पूरी तरीके से सॉर्ट आउट किया, कंप्लीट किया। अब उनसे अगला सवाल पूछा जाता है कि अगर इस समय आपको क्या लगता है कि उस समय किस चीज को डिफरेंटली किया जा सकता है, तो उन्होंने साफ साफ बोला कि ये सरप्राइज सिचुएशन थी, मैंने आपको बता दिया, किसी ने सोचा भी नहीं था पॉलिटिकल लेवल पे या मिलिट्री लेवल के कि इस तरीके की इरेगुलर प्रॉक्सी वॉर जो थी वो कन्वेंशनल वॉर में कन्वर्ट हो जाएगी। सेकंड चीज थी कि इंट्रूडर्स जो थे उनकी आइडेंटिटी को लेकर चैलेंज था कि भाई ये कौन है, भाई ये कबायली हैं या अफगानिस्तान के मिलिटेंट्स हैं या फिर क्रॉस बॉर्डर आतंकवादी हैं। फिर बाद में कंफर्म हुई चीजें कि ये प्रॉपर जो पाकिस्तानी मिलिट्री है उसके ऑफिसर्स थे, उसके लड़ाके थे, आईएसआई से संबंधित लोग थे। और यद्यपि एक समय के बाद शुरू में इंडियन आर्मी को, इंडियन जो मिलिट्री है उसको इस सब की सूचना नहीं थी, लेकिन धीरे-धीरे मिलिट्री ने इस चीजों को तुरंत समझ के और kargil में सक्सेस पाई। और पाकिस्तानी, अब इनका यहां यह कहना है कि जब हम ये सक्सेस पा गए थे तो उन्हें अलाउ किया जाना चाहिए था capture some Pakistani territory through the LOC before agreeing to the ceasefire. तो General VP Malik साहब का कहना है कि हमें इस तरीके की नीति शायद अब ले आनी चाहिए कि अगर वॉर होती है तो हम उनकी जगह को कैप्चर कर लें, उनकी जो भूमि है उसको कैप्चर कर लें, और वो एक्चुअली उनकी भूमि नहीं, वो हमारी ही भूमि है और हमें अपनी शर्तों पे उन्हें मनवाना चाहिए। हम मॉडरेट होके सॉफ्ट पावर की जो बात करते हैं उसकी जगह अब हमें एग्रेसिव या हार्ड पावर का स्टैंड ले लेना चाहिए, ऐसा VP Malik साहब का कहना है। इसके अलावा एक चीज और मैं बताऊं, उनसे सवाल पूछा गया कि भाई सरप्राइज एलिमेंट था और उस समय कई परिस्थितियां ऐसी थी कि कई चुनौतियां थी, तो किस तरीके के हैंडल किया गया। तो उन्होंने पहले तो बताया कि शॉर्ट ऑफ फंड थी, इंडियन आर्मी उस समय काफी शॉर्ट ऑफ फंड्स थी, और जो टोटल हंड्रेड लेट से कि हंड्रेड रुपीज की रिक्वायरमेंट है उसकी जगह केवल वो सत्तर रुपए में काम चला रहे थे और ऑथराइज्ड बजट जो था उससे सत्तर रुपए में काम चल रहा था। दूसरी चीज, kargil जैसे जो हाई एल्टीट्यूड वाले इलाके थे वहां के लिए ना तो उनके पास क्लोथ से, ना ही जूते थे और ना ही इस तरीके की फैसिलिटीज थी। फिर भी हमारे जो जवान थे वो लड़े, और मैं उनका स्टेटमेंट दिखाऊंगा आपको लास्ट की स्लाइड में, वो स्टेटमेंट है जिससे मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मेरा विश्वास भारतीय आर्मी पर बहुत ज्यादा बढ़ गया। ना हमारे पास उस समय सर्विलेंस था, ना हमारे पास रडार था, इवन जो हेलीकॉप्टर्स थे वो भी बीस हजार की ऊंचाई पे जाके देख रहे थे सी लेवल की ऊंचाई से कि भाई पड़ोसी मुल्क कर क्या रहा है, वहां कहां कहां उसने पोस्ट बनाई है, कहां कहां से वो अटैक कर रहा है। इसके साथ साथ हमने ये तक किया कि हम बोफोर्स को ट्रैवल करने के लिए उसको पार्ट्स में डिवाइड करके ट्रैवल करा रहे थे। ये देखिए, even decided to take the upstream Bofors cannon in three pieces, जिससे कि ये जुगाड़ की व्यवस्था है क्योंकि हमारे पास उस समय लॉजिस्टिक की इतनी व्यवस्था नहीं थी, तो हमने इस तरीके से उस समय की चुनौतियों का सामना किया। अब उनसे एक सवाल पूछा जाता है कि इस तरीके की सिचुएशन अगर होती है, अगर की जाए, तो क्या हमें pakistan से बात करते रहना चाहिए? तो उन्होंने इसको स्पष्ट रूप से समझाया कि देखिए, pakistan हमारा पड़ोसी और वो पड़ोसी कभी नहीं बदलेगा, दे विल रिमेन, सो वो हमेशा हमारा पड़ोसी ही रहेगा। तो उन्होंने कहा कि एक फिक्स परमानेंट पॉलिसी नहीं रखनी चाहिए, हमें अपने समय के अनुसार, अपनी आवश्यकता अनुसार इस टॉकिंग टू डैम की जो पॉलिसी है उसको कन्वर्ट करना चाहिए और हमें फ्लेक्सिबल रहना चाहिए। जैसा कि वर्तमान जो, अ, राजनीतिक स्तर है या जो गवर्नमेंट है उसकी भी ऐसी ही पॉलिसी है कि कुछ समय हम रोक देते हैं और जब चीजें थोड़ी बेहतर होने तब हम बातचीत शुरू करते हैं, क्योंकि सत्य बात है, पड़ोसी वही रहेंगे, उन्हीं के साथ हमें रहना है। Nobody can make their own neighbours, you can not decide और choose your neighbours, they are given, they are God given. तो we have to handle, we have to manage these situations accordingly. तो ये बात उन्होंने की। इसके आखिरी स्लाइड में आपको बताता हूं गुड मेमोरीज ऑफ दैट टाइम क्या है। देखिए उन्होंने कहा VP Malik साहब की मैं स्ट्रेटेजी बनाने के लिए दिल्ली रहता था, लेकिन हर पाँच या छह दिन में मैं kargil या ऐसी जगह जाता रहता था और वहां जब मैं जवानों से बात करता था तो उनका जवाब होता था don't worry sir, we will, चिंता मत करो सर, हम जीत लेंगे। और ये जब जज्बा दिखता है जवान में तो फिर एक आर्मी ऑफिसर क्या है, जब एक जनरल तक को रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि हाँ हम जीत लेंगे। और इसी के साथ दोस्तों मैं आपसे भी आशा करता हूं कि हम हर जंग जीत लेंगे, चाहे वो आप अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर अपनी ईमानदारी से किसी भी काम को करने की कर रहे हो। देशभक्ति को बनाए रखते हुए समाज कल्याण के कार्य में रत रहिए। जय हिंद, जय भारत।